तो दोस्तों आज है 22 अगस्त 2022 और आज मैं लेके आया हूं आपके लिए sawaka business machine limited का कंप्लीट शेयर एनालाइज। और इस कंपनी के ऊपर खासकर वीडियो बनाने के लिए हमें नरेश जी ने कमेंट किया था। सो अगर आपका भी कोई क्वेरीज है तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आपके लिए भी अलग से वीडियो बना सकें। और अगर दोस्तों आप भी इस कंपनी के बारे में कंप्लीट जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो बिना स्किप किए हुए आप इस video को बिल्कुल अंत तक देखते रहिए। ये video आपके लिए भी बहुत ही हेल्पफुल साबित होने वाला है, क्योंकि इस video में दोस्तों सबसे पहले हम इस कंपनी का फंडामेंटल को जानेंगे बारीकी से हर एक चीज़ को और चार्ट पैटर्न को एनालाइज करके मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको इस वक्त इस कंपनी पर निवेश करना चाहिए कि नहीं। दोस्तों video की शुरुआत में हम इस कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट पर भी एक नजर डालेंगे। और अगर आपके पास TRADING करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो video के नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक दे दिया है, जिससे आप Groww जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में फ्री में अपना TRADING अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और video के नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक को यूज़ करके अगर आप Groww में अकाउंट ओपन करते हैं तो जैसे ही आपका अकाउंट एक्टिव हो जाएगा आपको हंड्रेड रुपीज़ का बोनस मिलेगा Groww की तरफ से, जिसे आप चाहे तो शेयर भी बाय कर सकते हैं, चाहे तो उसे अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफर कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको इस कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट आपको एक नज़र दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कंपनी ईयर ऑन ईयर जो है 25% लगभग 26% के आसपास इस साल नेट इनकम में जो है कंपनी प्रॉफिट में है। ऑपरेटिंग इनकम में प्रॉफिट में रहा कंपनी का इस वक्त लगभग 19% के आसपास। तो चलिए इस कंपनी का भी फंडामेंटल को समझते हैं। तो दोस्तों इस कंपनी के बारे में आपको शॉर्टकट बता दूं, ये केमिकल सेक्टर के जो प्रोडक्ट है उसमें ये कंपनी TRADING करता है, ठीक है। इस कंपनी का आप टोटल मार्केट कैप देख सकते हो 19.7 करोड़ का market cap, current share price एक रुपया बहत्तर पैसा है। कुछ दिन पहले हाईएस्ट बनाया लगभग चार रुपये के आसपास। और अगर लोएस्ट प्राइस देखा जाए तो इस साल में इस कंपनी का लोएस्ट प्राइस रहा लगभग बाईस पैसा। कंपनी का प्राइस अर्निंग रेशियो का नंबर इस वक्त थोड़ा बहुत ठीक ठाक है। कंपनी का जो वैल्यूएशन है वो सस्ता है, तो सस्ते वैल्यूएशन पे आप बाय कर सकते हो। बुक वैल्यू रहा कंपनी का एक रुपया बारह पैसा इस वक्त। ये कंपनी आपको डिविडेंड नहीं देता है। इसका रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड का नंबर थोड़ा सा कम है, यहाँ पे देख सकते हो लगभग पाँच परसेंट के आसपास है। रिटर्न ऑन इक्विटी का भी नंबर साढ़े तीन परसेंट के आसपास है। कंपनी का फेस वैल्यू देखेंगे तो यहाँ पे आपको एक रुपया है। तो दोस्तों एक पेनी स्टॉक्स के मुताबिक अब तक सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है, ठीक है, क्योंकि पेनी स्टॉक्स में ऐसा ही फंडामेंटल होता है, इससे अच्छा फंडामेंटल आपको नहीं मिलता है। अगर इस तरह के फंडामेंटल रहा तो उसको ठीक ठाक माना जाता है। यहाँ पे फेस आप देख सकते हो कंपनी जो है ये ऑलमोस्ट डेट फ्री है, तो डेट फ्री कंपनी है, नो डाउट है, यहाँ पे टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। आपको यहाँ पे देख, देख सकते हो सोलह परसेंट के आसपास कंपनी का प्रोमोटर्स का होल्डिंग है, साढ़े सोलह परसेंट के आसपास, ठीक है, सॉरी साढ़े सोलह परसेंट के आसपास जो होल्डिंग है ये कंपनी ने अपना डिक्रीज किया है लास्ट क्वार्टर में, ठीक है। बीते क्वार्टर में प्रोमोटर्स का होल्डिंग ने साढ़े सोलह परसेंट का होल्डिंग घटा लिया है। प्रोमोटर्स का होल्डिंग इस वक्त बचा लगभग सात परसेंट के आसपास। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इक्विटी पे कंपनी ने जो है यहाँ पे रिटर्न दिया है बीते तीन साल के मुकाबले में लगभग ढाई रुपये के आसपास, तो बहुत ज़्यादा, सॉरी ढाई परसेंट के आसपास बहुत ज़्यादा नहीं है रिटर्न। लेकिन अभी कंपनी जो है ये एक ट्रैक पे आ रहा है, इसका जो प्रॉफिट है ये बढ़ता जा रहा है। यहाँ पे एक्सपेंस हुआ है कंपनी का zero point seventy eight crore, company का सेल हुआ है जीरो पॉइंट सिक्सटी थ्री करोड़ का। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट में लॉस पे रहा जून के क्वार्टर में कंपनी लगभग पंद्रह, जीरो पॉइंट फिफ्टीन करोड़। और यहाँ पे देख सकते हो नेट प्रॉफिट में कंपनी को यहाँ पे 0.4 करोड़ का कंपनी को प्रॉफिट हुआ है। हालांकि इससे पहले क्वार्टर में यहाँ पे देख सकते हो थोड़ा सा ज़्यादा प्रॉफिट में था, बट यहाँ पे कम है। बट ये कंपनी जो है इस वक्त ये कंपनी प्लस पे ही चल रहा है, क्योंकि इसका आधा बिजनेस है, उसके बिजनेस के कारण कंपनी को जो है प्रॉफिट में कंपनी इस वक्त है। मेन बिजनेस सोर्स से कंपनी को बहुत ज़्यादा प्रॉफिट नहीं हुआ। यहाँ पे ईयर ऑन ईयर अगर देखेंगे कंपनी का एक्सपेंस, तो यहाँ पे इस साल में कंपनी का एक्सपेंस हुआ है 3.70 करोड़ का। कंपनी का सेल कितना हुआ है 3.56 करोड़ का, और कंपनी ऑपरेटिंग प्रॉफिट में लॉस पे है सिर्फ 0.14 करोड़ का। नेट प्रॉफिट देख सकते हो कंपनी ईयर ऑन ईयर के मुकाबले में सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है। 2020 में देख सकते हो 0.22 करोड़ का कंपनी प्रॉफिट में था। फाइनली 2021 में 0.41 करोड़ कंपनी प्रॉफिट में आ चुका था, बट इस साल में 2022 में बहुत ज़्यादा जंप नहीं मार पाया, लेकिन 0.42 करोड़ कंपनी इस साल में प्रॉफिट में है। मैं आपको बैलेंस शीट दिखा देता हूँ। इस कंपनी का बैलेंस शीट में काफ़ी इजाफा किया है। आप यहाँ पे देख सकते हो 13.29 करोड़ का कंपनी के पास लाइबिलिटीज था मार्च 2020 में। मार्च 2021 में देख सकते हो 13.15 करोड़ का थोड़ा सा घटाया है, बट यहाँ पे फाइनली यहाँ पे देख सकते हो fifteen point eighteen eighty seven crore का कंपनी के पास जो है इस वक्त लाइबिलिटीज़ हो चुका है। एसेट भी कंपनी के पास 15.87 करोड़ का इस वक्त एसेट है, ठीक है। तो ये अभी प्लस पॉइंट है एक, मैं आपको दिखाता हूँ तो शेयर होल्डिंग पैटर्न। यहाँ पे दोस्तों शेयर होल्डिंग पैटर्न में थोड़ा सा जो है प्रोमोटर्स इस कंपनी से इस वक्त एग्जिट हो चुका है, आप देख सकते हो। दिसंबर 2021 में 32% का होल्डिंग था, मार्च 2022 में यहाँ पे 23% का, बट फाइनली यहाँ पे जो है कंपनी का आपको सात परसेंट के आसपास होल्डिंग हो चुका है। तो पूरा का पूरा होल्डिंग जो है पब्लिक ने बाय कर लिया है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है क्योंकि इस वक्त जो है प्रोमोटर्स ने अपना होल्डिंग्स बेच के कंपनी से एग्जिट हो रहा है, तो आपको यहाँ पे एक मौका ये बन रहा है कि जिसकी इसके कारण यहाँ पे जो है शेयर प्राइस और भी सस्ता होने की चांसेस है। तो जैसे जैसे शेयर सस्ता, सस्ता होता जा रहा है आप इस कंपनी पे बिल्कुल निवेश कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों सस्ते शेयर सॉरी जब शेयर का प्राइस सस्ता होता है तभी भी तभी कंपनी पे निवेश करने का अच्छा मौका आता है, ठीक है। महंगे वैल्यूएशन में कभी भी बाय नहीं करना है, ऐसे सस्ते वैल्यूएशन पे ही बाय करना चाहिए। और शेयर का प्राइस भी जब महंगा होता है तभी भी नहीं बाय करना है आपको, जब जब तक शेयर का प्राइस सस्ता हो जाता है वही एक बाय करने का अच्छा मौका रहता है। तो यहाँ पे सस्ता होने का, शेयर का सस्ता प्राइस जो है सस्ता होने का सबसे बड़ा रीज़न मिल चुका है, यहाँ पे प्रोमोटर्स ने अपना होल्डिंग्स घटा लिया है। तो आने वाले दिनों में इसका शेयर प्राइस और भी सस्ता होने की चांसेस है। तुरंत आपको बाय नहीं करना है, और सस्ता होने दीजिए, तब आप इस कंपनी पे बिल्कुल निवेश कर सकते हैं, ठीक है। निवेश करने से पहले दोस्तों अपनी तरफ से कंपनी का प्रॉपर रिसर्च कर लेना, क्योंकि पेनी स्टॉक्स है, पेनी स्टॉक्स कभी भी मतलब जो है वो डाउन ट्रेंड पे जा सकता है। पेनी स्टॉक्स का अलग ही दिशा है, वो या, या तो ऊपर जाता रहेगा, सॉरी या तो ऊपर जाता रहेगा या तो नीचे आता रहेगा। पेनी स्टॉक्स ऐसे ही चलता है, ठीक है। ऊपर गए तो मालामाल, नीचे आया तो बेहाल। तो इस तरह से पेनी स्टॉक्स चलता है। मैं अभी आपको इस कंपनी का चार्ट पैटर्न को एनालाइज करके देख, देखते हैं क्या रिजल्ट निकलता है। तो चार्ट पैटर्न के मुताबिक देखा जाए तो आज के दिन पाँच परसेंट का अपर सर्किट दिया है, ठीक है। ये कंपनी जो है अब अप ट्रेंड की तरफ चलना शुरू हो चुका है। अगर वीकली चार्ट पैटर्न देखा जाए तो इस हफ्ते में कंपनी ने लगभग पंद्रह परसेंट के आसपास शानदार रिटर्न जो दे चुका है। मंथली चार्ट पैटर्न के मुताबिक यहाँ पे लगभग चार परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दिया है। मतलब जितना ही तेजी से नीचे आ रहा था उतना ही तेजी से फिर से ऊपर जाना शुरू हो चुका है। तो ये अप ट्रेंड पकड़ लिया है, आपको थोड़ा बहुत वेट कर सकते हो बिल्कुल। अगर नहीं वेट करना चाहते हो, अगर आप एक एग्रेसिव ट्रेडर्स है तो आप इसमें थोड़ा बहुत निवेश कर सकते हैं, क्योंकि प्रोमोटर्स ने अपना होल्डिंग्स घटा दिया है तो इसका शेयर प्राइस होने की चांसेस, जो सस्ता होने की चांसेस है, लेकिन यहाँ पे सस्ता नहीं हो रहा है, ये एक्चुअली धीरे धीरे और महंगा होना शुरू हो चुका है। अभी सिक्स मंथ के चार्ट पैटर्न के मुताबिक नाइन्टी फोर परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दे चुका है। मैं आपको इस कंपनी का मैक्स वन ईयर का चार्ट पैटर्न दिखा देता हूँ। इस साल में कंपनी ने सिर्फ थर्टी सेवन परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दिया है, ठीक है। इस, इसमें इसका जो शेयर प्राइस है दो रुपये पचहत्तर पैसे के आसपास हुआ करता था दो हज़ार इक्कीस में। उसके बाद ये शेयर लगभग फोर्टी वन रुपीज़ बना चुका था, ठीक है। फोर्टी वन रुपीज़ का शेयर यहाँ पे गिर के कितना हो चुका है, आज सीधा आपको डेढ़ रुपये के आसपास मिल रहा है एक साल के चार्ट पैटर्न के मुताबिक। मैक्स फाइव ईयर का चार्ट पैटर्न देखेंगे तो यहाँ पे आपको बीते पाँच सालों में सिर्फ यहाँ पे दस परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दिया है। पाँच साल से ये कंपनी जो है लगभग दो रुपये के आसपास इसका शेयर प्राइस घूम रहा है। दो हज़ार सत्रह से लेके दो हज़ार बीस इक्कीस तक ये मतलब दो रुपये से एक डेढ़ रुपये के आसपास घूम रहा था। फाइनली यहाँ पे दो हज़ार अगर इक्कीस को देखेंगे अक्टूबर के महीने में तो यहाँ पे एक ब्रेकआउट दिया छोटा सा, और यहाँ पे दो तीन रुपये का शेयर कितना फोर्टी वन रुपीज़ के आसपास जा चुका था। तो इस तरह से आपको अगर एक मौका मिल गया दोस्तों तो आपका जो पैसा है वो मल्टी, मल्टी टाइम्स डबल हो सकता है, ठीक है। तो अगर रिस्क उठाना चाहते हो तो इस तरह के शेयर्स पे रिस्क उठा सकते हो, नहीं तो अगर आप रिस्क को नहीं उठाना चाहते हो तो आप दोस्तों फिर मार्केट लीडर्स को चुनिए, वहाँ पे कम से कम अगर रिटर्न है तो रिस्क भी वहाँ पे कम है, ठीक है। तो ये थी हमारा इस कंपनी को लेके POINT OF VIEW. आपका क्या POINT OF VIEW है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और ये हमारा वीडियो जो है एजुकेशन पर्पस है, इसे बाय और सेल के नज़रिए से बिल्कुल मत देखना, सिर्फ एक जानकारी है, ठीक है। तो हमारी जानकारी आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करना, अपने दोस्तों को शेयर करना। और अगर आपके पास TRADING करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो वीडियो के नीचे लिंक को जरूर चेक कर लेना। दोस्तों मिलते हैं वीडियो, अगले video में एक और ऐसी ही जानकारी के साथ। हमारी वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत DHANYAWAD।